Students welcome to my channel Mathematics Studies. आज हम B A Bsc 1st semester की बुक अलजेब्रा के चैप्टर नंबर सेकंड की एक्सरसाइज 2.4 का lecture नंबर फर्स्ट देखेंगे। तो हमारा सबसे पहला जिसके अंदर कंसेप्ट है वो ये है कि लीनियरली डिपेंडेंस और लीनियरली इंडिपेंडेंस क्या है। यही है मेन इसके अंदर, और इससे रिलेटेड ही क्वेश्चंस मिलेंगे हमें एक्सरसाइज और एग्जांपल्स के अंदर, और एक दो थ्योरम्स हैं जो इसकी इंपॉर्टेंट है वो भी हम कर लेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो हमारा है ना, इसमें एक वर्ड यूज़ होगा वेक्टर। तो वेक्टर क्या है, जैसे हम कोई भी क्वांटिटी ले लें जिसके एन कंपोनेंट्स अगर हम ले लें तो उनको हम अभी के लिए उनको हम बोल देते हैं वेक्टर्स। ये आपका आगे जाके लीनियर अलजेब्रा वगैरह की बुक आएगी तो उसमें आपको और अच्छे से समझ आ जाएगा कि वेक्टर्स वगैरह क्या होते हैं। अभी के लिए सिर्फ इतना समझो कि हम जो एक्स वाली टर्म्स लेंगे हमारे पास x one, x two, x three, x N, इस वो हम जो वैल्यूज़ लेंगे उनको हम बोलेंगे वेक्टर्स। तो हम अगर एन कंपोनेंट्स ले लेते हैं तो वेक्टर ऑफ ऑर्डर एन हो जाएगा। अगर हम कुछ भी, अगर हम फाइव ले लेते हैं तो vector of component of order five हो जाएगा। तो कोई भी क्वांटिटी जिसके पास एन कंपोनेंट हैं is called a vector of order n, ठीक है। फॉर एग्जांपल जैसे हमारे पास वेक्टर्स हैं एन के लिए अगर हम दें तो x one, x two, x three up to so on x N, ठीक है। अब जो हमारा कंसेप्ट आएगा वो ये होंगे कि दो टाइप के होते हैं हमारे, एक तो होंगे लीनियरली डिपेंडेंट और एक होंगे हमारे लीनियरली इंडिपेंडेंट, ठीक है। इसको हम दिखाएँगे एल डी से और इसको हम दिखाएँगे एल आई से, ठीक है। इसका मतलब होगा लीनियरली डिपेंडेंट, इसका मतलब होगा लीनियरली इंडिपेंडेंट। अब ये तो हो गया, लेकिन अब हमारी बात आई कि ये लीनियरली डिपेंडेंट क्या होता है और लीनियरली इंडिपेंडेंट क्या होता है, ठीक है। अब ये होगा इसके अंदर कि अगर हमारे पास एन वेक्टर्स हैं, अगर हमारे पास एन वेक्टर्स हैं इस तरीके से, ठीक है, उनके लिए हमारे कुछ स्केलर्स एग्जिस्ट करते हैं। स्केलर्स मतलब कुछ वैल्यूज़ एग्जिस्ट करती हैं, नॉर्मल कोई भी कांस्टेंट वैल्यूज़ हो सकती हैं। क्या है, हमारे पास कुछ वेक्टर्स हैं, उनके लिए हमारे कुछ स्केलर्स एग्जिस्ट करते हैं, कुछ नंबर एग्जिस्ट करते हैं, जैसे कि इस तरीके से C one, C two up to so on C N. और जब हम उनको प्रोडक्ट करें ना इस तरीके से C one x one, C two x two, C three x three up to so on C N x N equal to zero हो, और ये ज़ीरो तब हुआ है तब हमारे C one, C two, C N जो भी हमारे थे ना, ये सारे के सारे ज़ीरो नहीं थे। अब आप बोलोगे कि ये सारे के सारे ज़ीरो नहीं थे तो फिर इनको ऐड करके ज़ीरो कैसे आ गया? तो हमारा केस ऐसे बन सकता है कि सी टू और सी थ्री मान लो इस तरीके से हो कुछ माइनस टू और सी थ्री हो कुछ प्लस टू, तो भी तो हम उनका ऐड करेंगे तो ज़ीरो आ जाएगा ना। तो इस तरीके से ही है कि नॉट ऑल ज़ीरो का केस हो गया। ये कैसे, क्योंकि सी टू सी थ्री तो हमारे फिर क्या हो गए, नॉन ज़ीरो हो गए। तो लीनियरली डिपेंडेंट मतलब ज़ीरो होने के लिए है ना, इनको आपस में डिपेंड होना पड़ेगा, तब वो ज़ीरो होंगे। तो not all zero का केस आएगा क्योंकि ज़ीरो होने के लिए डिपेंड करना पड़ेगा, वो होता है हमारा लीनियरली डिपेंडेंट। हमारे पास वेक्टर होंगे, पहली बार देख रहे हैं तो अलग लगेगा थोड़ा। हमारे पास कुछ हमने एन वेक्टर्स ले लिए, X one, X two, X N, उनके लिए हमारे कुछ स्केलर एग्जिस्ट करे C one, C two, C N. हम इनकी प्रोडक्ट करते हैं C one X one, C two X two up to so on C N X N. ये इक्वल टू ज़ीरो हुए, लेकिन ये not all zero का केस है। मतलब not all zero मतलब कि ये एक दूसरे पे डिपेंड होंगे, जब हम इनका सम करके ज़ीरो करेंगे तो एक दूसरे पे डिपेंड होंगे, तो इसी को हम बोलते हैं क्या, लीनियरली डिपेंडेंट। लीनियरली डिपेंडेंट समझ में आ गया। अगर हमें बुक की वर्डिंग लिखनी है तो बुक में आपका इस तरीके से है, देखो, the vector X one X two X N are said to be linearly dependent अगर हमारे एन नंबर एग्जिस्ट कर जाएं C one C two C N इस तरीके से कि वो सारे के सारे क्या है, नॉन not all zero का केस है, सच that जब हम उनको ऐड करें तो क्या आ जाए, ज़ीरो आ जाए। ठीक है, तो ये था आपका क्या, लीनियरली डिपेंडेंट। अब अगर हम लीनियरली इंडिपेंडेंट देखें तो बातें हमारी सारी वही हैं। तो इसमें हमारा क्या होगा कि हमारे पास वेक्टर्स हैं जिस जैसे X one X two up to so on X N तक, ठीक है, ये हमारे सारे के सारे क्या हैं, वेक्टर्स हैं। इनके लिए हमारे स्केलर एग्जिस्ट कर जाएं C one C two up to so on C N. जब हम उनकी प्रोडक्ट करें C one X one C two X two और up to so on C N X N equal to zero आ जाए, तो इस केस में क्या होता है ना, जो ये C one C two C N सारे के सारे स्केलर्स होते हैं वो ऑल ज़ीरो होते हैं, तो इनको एक दूसरे पर डिपेंड नहीं होना पड़ता इनके एडिशन को ज़ीरो बनाने के लिए, क्योंकि सी वन भी ज़ीरो, सी टू भी ज़ीरो, सी एन भी ज़ीरो, तो इन सब का सम भी क्या होगा, ज़ीरो होगा। तो इनको डिपेंड तो होना ही नहीं पड़ा क्योंकि इनके अंदर C one C two equal to C N सारे के सारे क्या होते हैं, ज़ीरो होते हैं। तो इनको तो इन पे डिपेंड ही नहीं होना पड़ा एक दूसरे के ऊपर कि हम उनको ऐड करें फिर ज़ीरो बने। क्यों? क्योंकि ये तो खुद ही ज़ीरो है, ये भी ज़ीरो, ये भी ज़ीरो, तो उनका सम भी ज़ीरो। जबकि इनको तो डिपेंड होना पड़ा था क्योंकि ये सारे के सारे नॉन ज़ीरो थे, तो इनको एक दूसरे पे डिपेंड होना पड़ा था ज़ीरो बनने के लिए। ठीक है, तो जिनको डिपेंड होना पड़ता वो लीनियरली डिपेंडेंट, और जिनको डिपेंड नहीं होना पड़ता, जो खुद से ही सारे ज़ीरो हैं, वो होते हैं लीनियरली इंडिपेंडेंट। तो जिसमें स्केलर सारे के सारे ज़ीरो होंगे वो तो होंगे लीनियरली इंडिपेंडेंट, और जो, और जो हमारा नॉन not all zero का केस आएगा, not all zero का, तो वो हमारा हो जाएगा लीनियरली डिपेंडेंट।
देखो जो नेक्स्ट है ना वो हमारी थ्योरम करेंगे हम, ये वाली थ्योरम करेंगे, इम्पोर्टेंट थ्योरम है आपकी, तो ये आपको करना ज़रूरी है। तो देखो क्या होगा इसके अंदर, ये बोल रखा है इन्होंने कि prove that if two vectors are linearly dependent. इन्होंने बोला है कि हमें प्रूफ करके दिखाना है कि अगर हमारे पास दो वेक्टर हैं, ठीक है, जैसे वेक्टर थे ना इसमें X one X two X N ले रखे हैं, आपकी बुक में जैसे बता रखा है मैं वैसे भी बता सकती हूँ, वैसे एक्स वन एक्स टू से भी, लेकिन फिर आपको बुक से पढ़ना है तो वही वाला कर लेते हैं। तो दो वेक्टर्स इन्होंने बोल रखे हैं, आपका मन करे तो एक्स वन एक्स टू लेना हो तो वैसे ले लो, आपकी बुक में यू और वी ले रखे हैं तो मैं वैसे ही करा दूँगी आपको, ठीक है। क्या बोला इन्होंने कि prove that if two vectors, prove करो अगर हमारे पास दो वेक्टर्स हैं जो कि लीनियरली डिपेंडेंट हैं, मतलब यू और we linearly dependent है, मतलब वो not all zero हैं, मतलब इनमें से कम से कम एक तो ऐसा पक्का मिलेगा जो इसका हमारा स्केलर होगा, एक ऐसा पक्का मिलेगा जो ज़ीरो नहीं होगा, ठीक है। तो देखो क्या है, prove that if two vectors are linearly dependent, prove करो अगर हमारे पास दो वेक्टर्स लीनियरली डिपेंडेंट हैं तो then one of them is the scalar multiple of the other, तो उनमें से जो एक होगा ना वो दूसरे का स्केलर मल्टीपल होगा। अभी समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम क्या ले लेते हैं, दो वेक्टर्स ले लेते हैं। तो हमने कर लिया let U and V be two vectors, ठीक है, ये हमने दो वेक्टर ले लिए। तो वेक्टर ले लिए तो उनके लिए हमें जैसे यहाँ पे स्केलर एग्जिस्ट कराने थे, यहाँ पे सिमिलर हम बोलेंगे, then there exist two scalars C one and C two ले लो, या फिर आपकी बुक में ए और बी ले रखा तो वही ले लेते हैं, ए और बी, ठीक है। हमने क्या करा है, दो वेक्टर इन्होंने खुद से बोले, दो वेक्टर जो कि लीनियरली डिपेंडेंट है वो ले लो, तो हमने दो वेक्टर ले लिए यू और वी, उनके लिए स्केलर एग्जिस्ट करा दिए ए और बी, और क्योंकि हमें पता है कि ये लीनियरली डिपेंडेंट है तो ये स्केलर हैं वो सारे के सारे ज़ीरो नहीं होंगे, एटलीस्ट इनमें से एक तो ऐसा पक्का होगा जो ज़ीरो नहीं है। तो हम ऐसे लिख देते हैं जैसे not all zero लिखें या फिर not both zero, क्योंकि दो ही हैं, not both zero, तो इनमें से पक्का एक तो ऐसा ज़रूर है जो कि हमारा ज़ीरो नहीं है, ठीक है। तो क्योंकि लीनियरली डिपेंडेंट का वही मतलब होता है, अगर यहाँ पे इंडिपेंडेंट होता ना तो सारे स्केलर क्या हो जाते, ज़ीरो हो जाते, और लीनियरली डिपेंडेंट है मतलब कम से कम एक तो ऐसा है जो कि ज़ीरो नहीं है, क्योंकि not all zero का केस होता है इसके अंदर, ठीक है। तो ये हमारा इस तरीके से हो गया, दो वेक्टर्स इन्होंने बोल रखे थे लीनियरली डिपेंडेंट, तो वो हमने बिल्कुल कंडीशन सेटिस्फाई कराते हुए ले लिया, ठीक है। उसके बाद हमने कैसे लिखा था, इनकी प्रोडक्ट प्लस इनकी प्रोडक्ट प्लस इनकी, यहाँ पे दो ही हैं तो हम ऐसे लिखेंगे इसको, क्योंकि ये लीनियरली डिपेंडेंट है तो इनको इस तरीके से लिख के इक्वल टू ज़ीरो करेंगे, तो ए you plus इन दोनों की प्रोडक्ट प्लस नेक्स्ट वाले टू की प्रोडक्ट हमारी क्या हो जाएगी, इक्वल टू में ज़ीरो, ठीक है। तो इतना हो गया। अब हम है ना इसके अंदर दो केस लेंगे, case first and case second, बिल्कुल इजी है।
देखो केस वन के अंदर हमारा क्या होगा, मैंने आपको यहाँ बताया ना कि नॉट बोथ ज़ीरो हैं, तो हम ऐसे केस लेके चलेंगे अब कि एक बार तो हम ले लेंगे कि ए नॉन ज़ीरो है, एक बार हम ले लेंगे कि बी नॉन ज़ीरो, क्योंकि इन दोनों में से एक तो पक्का नॉन ज़ीरो है, तो हम दोनों केस लेके चल पड़ेंगे, एक बार ए को नॉन ज़ीरो ले लेंगे और एक बार बी को नॉन ज़ीरो। जब हम नॉन ज़ीरो ले रहे हैं ना तो हमारी ये कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, तो फिर हमारा काम हो जाएगा, थ्योरम हो जाएगी हमारी प्रूफ। तो पहला हम केस ले रहे हैं, पहला हम केस क्या लेंगे, when a is not equal to zero, ठीक है, या फिर आप लिख सकते हैं if a is not equal to zero. तो अगर हमने इस तरीके से लिया a is not equal to zero, अगर ए ज़ीरो नहीं है तो ए you equals to हम देखो a u plus b v equal to zero है, अगर ये नॉन ज़ीरो है तो इसको हम इधर ले लेते हैं, इसको उधर ले आए माइनस ऑफ बी। अगर ए ज़ीरो होता ना तो इसके नीचे ज़ीरो लगा देते तो नॉट डिफाइन हो जाता, लेकिन अब हमें पता है कि ए ज़ीरो नहीं है तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं minus of b by a b, और ये डिफाइन चीज़ भी हो गई क्योंकि ए ज़ीरो नहीं है तो हम उसको इसके बारे में लिख सकते हैं, ठीक है। मैथ्स के अंदर ये होता है कि कोई भी नंबर अगर हम जैसे वन टू थ्री कुछ भी है, अगर हम उसके नीचे ज़ीरो लगा दें तो फिर वो नॉट डिफाइन हो जाता है, ठीक है। लेकिन अब हमें पता है कि ए पक्का नॉन ज़ीरो तो ये डिफाइन नंबर हो गया, तो इसका मतलब हम इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। अब इससे हमें क्या पता चला कि one of them, one of them इन दोनों में से एक, इन दोनों में से एक इज़ द स्केलर मल्टीपल. ये देखो स्केलर नंबर है हमारे पास कुछ, दूसरे का स्केलर मल्टीपल है, इन दोनों में से एक दूसरे का स्केलर मल्टीपल है, तो ये हो गई हमारी बात प्रूफ। उसके बाद हमारी सेकंड कंडीशन बनती है कि अगर हम बी को नॉन ज़ीरो ले लें तो बी को नॉन ज़ीरो ले लेंगे तब भी हमारा ऐसा ही होगा, ऑब्वियसली ऐसा ही होगा, A u plus b v equal to हमारा ज़ीरो है। अब की बार हम बी वी को इधर ले लेते हैं, उसको इधर लेके जाएंगे तो माइनस ऑफ ए यू हो गया, वी की वैल्यू आ गई minus of a upon b into में यू. एक जो हमारा देखो वन ऑफ देम, इन दोनों में से कोई एक दूसरे का स्केलर मल्टीपल है। इसका मतलब अगर हम दो केस लेंगे कि अगर इसको नॉन ज़ीरो लें या फिर इसको नॉन ज़ीरो लें तो हमारी जो कंडीशन है वो सेटिस्फाई हो रही है। तो हमारी यही थ्योरम थी कि अगर हमारा इस तरीके से लीनियरली डिपेंडेंट दे रखा है तो हमारा जो इन दोनों में से एक है वो दूसरे का स्केलर मल्टीपल हो जाएगा, और यही हमें क्या करके दिखाना था इस वाली थ्योरम के अंदर प्रूफ। तो ये हो गया हमारा हैंस प्रूव्ड। यही जो थ्योरम है वो आपकी इस वाली एक्सरसाइज के अंदर इम्पोर्टेंट है, तो ये आप अच्छे से कर लेना। देखो अब एग्जाम्पल फर्स्ट करेंगे हम।
क्या बोल रखा है कि शो that the vector, ये जो एग्जाम्पल है ना आपके ऐसे टाइप के कंपलसरी क्वेश्चन में आ सकते हैं, तो इनको अच्छे से करना है। शो करो कि जो ये वेक्टर्स दे रखे हैं ये होंगे ऐसे इस तरीके से वेक्टर गिवन होंगे। अगर आप मैथमेटिकल फॉर्म में देखोगे, जैसे वो हमने X one X two X three मैंने आपको दिखाए नहीं थे वहाँ पे, तो यहाँ पे इस तरीके से आपको गिवन मिलेंगे। शो करो कि जो ये वेक्टर इन्होंने दिए हैं ना वो एक लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट बना रहे हैं। लीनियरली इंडिपेंडेंट के लिए क्या होगा कि जो भी हम इसके अंदर अब स्केलर चूज़ करेंगे ना वो सारे के सारे ज़ीरो आने चाहिए। जो भी हम स्केलर चूज़ करेंगे अगर वो सारे के सारे ज़ीरो आ जाएं तो वो क्या हो जाता है फिर लीनियरली इंडिपेंडेंट। अगर सारे के सारे ज़ीरो ना आए तो वो क्या होता है लीनियरली डिपेंडेंट। तो अब इन्होंने बोला है कि लीनियरली इंडिपेंडेंट प्रूफ करो, तो हमें सिर्फ क्या करना है, हम स्केलर लेंगे। जैसे दो वेक्टर हैं वन टू, तो हम स्केलर भी दो लेंगे और उन स्केलर की वैल्यू अगर हमारी दोनों स्केलर की वैल्यू ज़ीरो आ गई तो हमारा प्रूफ हो जाएगा कि वो क्या है हमारा लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट। ठीक है, तो हमारा हम ले लेते हैं क्योंकि हमारे पास वेक्टर दो हैं, for two vectors there exist two scalars C one and C two. ठीक है, वहाँ पे हम कैसे कर देते हैं, जैसे X one C one plus X two C two इस तरीके से। तो यहाँ पे एक्स वन एक्स टू की जगह सिर्फ क्या है ये है, तो C one into one two three plus C two into two two zero equal to, जैसे हम यहाँ पे नॉर्मली ज़ीरो लेते थे, अगर हमारा वेक्टर ऐसे तीन फॉर्म में है तो इसको भी हम ऐसे ले लेते हैं ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। ठीक है, तो ये हमारा हो गया। अब सी वन के अंदर प्रोडक्ट करेंगे तो इस तरीके से होता है C one two of C one three of C one plus अंदर करो टू ऑफ सी टू और टू ऑफ सी टू और ज़ीरो इंटू सी टू तो ज़ीरो ही हो जाएगा, इक्वल टू में ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। अब ध्यान से देखना इनको हम ऐड किस तरीके से करते हैं, फर्स्ट वाला फर्स्ट में होता है, सेकंड वाला सेकंड में, थर्ड वाला थर्ड से, और कंपेयर भी ऐसे ही होंगे, फिर फर्स्ट वाला फर्स्ट से, सेकंड वाला सेकंड से और थर्ड वाला थर्ड से। तो हम जैसे ऐड करेंगे तो फर्स्ट वाला फर्स्ट में तो C one plus two of C two comma ये वाला सेकंड वाला सेकंड में two of C one plus two of C two comma third वाला थर्ड में, क्योंकि इधर कुछ है नहीं तो three of C one equal to हमारा है इसके ज़ीरो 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 के। जैसे हमने ऐड किया तब भी फर्स्ट वाला फर्स्ट में इस तरीके से ऐड किया, कंपेयर करेंगे तब भी हम ऐसे ही करेंगे, फर्स्ट वाला फर्स्ट वाले के साथ कंपेयर करेंगे, सेकंड वाला सेकंड वाले के साथ कंपेयर करेंगे इक्वल टू ज़ीरो, और थर्ड वाला थर्ड वाले के साथ कंपेयर करेंगे। तो इसमें तो हमें साफ वैसे ही दिख गया कि यहाँ से ही C one equal to zero आ गया। ठीक है, तो हमारा ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, इक्वेशन फर्स्ट थी, ये सेकंड थी और ये थर्ड, तो थर्ड फ्रॉम इक्वेशन थर्ड हमें पता चल गया कि जो सी वन है ना वो ज़ीरो है। नाउ हम यूज़ करेंगे, now using सी वन की वैल्यू इन इक्वेशन फर्स्ट। तो इसकी जगह हम यहाँ पे ज़ीरो लिख देते हैं, zero plus C two equal to zero, तो two C two equal to zero, तो यहाँ से सी टू की वैल्यू भी क्या आ गई, ज़ीरो। अब सी वन भी हमारा ज़ीरो आ गया एंड सी टू भी हमारा ज़ीरो आ गया। हमें यही तो प्रूफ करना था लीनियरली इंडिपेंडेंट कि जो हम दो स्केलर लेना वो दोनों ज़ीरो आ जाएं तो हमारे आ गए दोनों स्केलर ज़ीरो, तो ये हमारा क्या हो गया, लीनियरली इंडिपेंडेंट सेट। सिमिलरली इसका सेकंड पार्ट भी दे रखा है, वो हम बुक से कर लेते हैं क्योंकि बस यही तरीका था, तो इस तरीके से आप कर लेंगे। अब हम देखेंगे इसका सेकंड पार्ट। देखो आ, वही हमारा इस तरीके से ये दो फैक्टर्स दे रखे हैं ये दोनों, तो ये लीनियरली इंडिपेंडेंट ही प्रूव करना है। तो हमने क्या करा, सी वन सी टू ले लो, ए बी कांस्टेंट जैसे इन्होंने ले लिया तो इस तरीके से ले लिया, उन दोनों की प्रोडक्ट करके ऐड करके इक्वल टू ज़ीरो लिख दिया। ए की प्रोडक्ट करी तो इस तरीके से, बी की करी तो इस तरीके से, फर्स्ट वाला फर्स्ट में ऐड, सेकंड वाला सेकंड में और थर्ड वाला थर्ड में। फिर हमने ज़ीरो के साथ कंपेयर करके ए और बी की वैल्यू निकाल ली, ए ज़ीरो आ गया, बी ज़ीरो आ गया, तो अगर दोनों ज़ीरो आ गए तो हमारे स्केलर ज़ीरो आ जाते तो वो क्या हो जाता है, लीनियरली इंडिपेंडेंट। ठीक है, तो आज हम इतना कर लेते हैं इस वीडियो के अंदर। Okay, thank you guys for watching my video. Please do like, share and subscribe to my channel. Thank you so much.